अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है DNA manipulative enzyme. आज के लेक्चर में हम DNA manipulative enzyme की डिफरेंट क्लासिफिकेशंस देखेंगे, उसके बाद फिर हम इनकी फर्दर टाइप्स को डिस्कस करेंगे। DNA manipulative enzymes की अपने फंक्शन के बेस पे फोर डिफरेंट क्लासेस हैं, nucleases, ligases, polymerases और मॉडिफाइंग एंजाइम्स। Nucleases एक ऐसे एंजाइम है जो न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स को कट और डिग्रेड करती हैं। लाइगेज न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स को आपस में जॉइन करते हैं, पॉलीमरेज मॉलिक्यूल्स की कॉपीज़ बनाती है और मॉडिफाइंग एंजाइम केमिकल ग्रुप को रिमूव और ऐड करके डीएनए को मॉडिफाई करती है। अब हम इन क्लासेस को डिटेल से डिस्कस करते हैं। न्यूक्लियसेस एक ऐसे एंजाइम्स है जो डीएनए मॉलिक्यूल्स को डिग्रेड करते हैं। अब वो कैसे डिग्रेड करेंगे? डीएनए स्ट्रैंड में न्यूक्लियोटाइड एक दूसरे से फॉस्फोडिएस्टर बॉन्ड की वजह से जुड़े होते हैं, तो न्यूक्लियसेस इन फॉस्फोडिएस्टर बॉन्ड को तोड़ देगी, जिसकी वजह से न्यूक्लियोटाइड एक दूसरे से अलग हो जाएंगे और डीएनए मॉलिक्यूल्स डिग्रेड हो जाएंगे। न्यूक्लियसेस की फर्दर दो टाइप्स हैं, एक्सोन्यूक्लियसेस और एंडोन्यूक्लियसेस। एक्सोन्यूक्लियसेस डीएनए मॉलिक्यूल के न्यूक्लियोटाइड को साइड से कट करेगा और एंडोन्यूक्लियसेस डीएनए मॉलिक्यूल के न्यूक्लियोटाइड को सेंटर से कट करेगा। अब हम डायग्राम से देख लेते हैं, ये फॉस्फोडिएस्टर बॉन्ड है और ये न्यूक्लियोटाइड है। न्यूक्लियोटाइड एक दूसरे से फॉस्फोडिएस्टर बॉन्ड की वजह से अटैच है। अब एक्सोन्यूक्लियसेस डीएनए मॉलिक्यूल के साइड से न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करेगा। इसी तरह एक एक करके न्यूक्लियोटाइड उतरते जाएंगे और डीएनए मॉलिक्यूल डिग्रेड हो जाएगा। एंडोन्यूक्लियस फॉस्फोडिएस्टर बॉन्ड के सेंटर से क्लीवेज करता है, जैसे कि इस डायग्राम में एंडोन्यूक्लियस ने फॉस्फोडिएस्टर बॉन्ड को सेंटर से तोड़ा है और न्यूक्लियोटाइड एक दूसरे से अलग हो गए हैं। एक्सोन्यूक्लियसेस की फर्दर दो टाइप्स हैं, बाल थर्टी वन और एक्सोन्यूक्लियसेस थ्री। बाल थर्टी वन में न्यूक्लियोटाइड डीएनए मॉलिक्यूल के दोनों स्ट्रैंड से रिमूव होते हैं और एक्सोन्यूक्लियसेस में न्यूक्लियोटाइड सिर्फ एक स्ट्रैंड से रिमूव होते हैं। अब हम इनको डिटेल में देख लेते हैं। बाल थर्टी वन में हमने देखा कि न्यूक्लियोटाइड डीएनए के दोनों स्ट्रैंड से रिमूव होते हैं, जैसे कि इस डायग्राम में न्यूक्लियोटाइड डीएनए के दोनों स्ट्रैंड से रिमूव हो रहे हैं और जितने ज़्यादा न्यूक्लियोटाइड रिमूव होते रहेंगे उतने ही ज़्यादा डीएनए फ्रेगमेंट्स हमें मिलते रहेंगे। और एक्सोन्यूक्लियसेस थ्री में न्यूक्लियोटाइड सिर्फ एक स्ट्रैंड से रिमूव होते हैं, जैसे कि इस डायग्राम में न्यूक्लियोटाइड सिर्फ नीचे वाले स्ट्रैंड से रिमूव हो रहे हैं और ऊपर वाले स्ट्रैंड वैसे ही बचते जा रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास एंडोन्यूक्लियस है। एंडोन्यूक्लियस में हमने देखा था कि न्यूक्लियोटाइड सिर्फ सेंटर से रिमूव होते हैं। अब इनकी फर्दर थ्री टाइप्स है, एस वन न्यूक्लियस, डीएनएज और restriction endonuclease. S one nuclease में न्यूक्लियोटाइड सिर्फ सिंगल स्ट्रैंड से रिमूव होगा। डीएनएज में न्यूक्लियोटाइड सिंगल स्ट्रैंड से भी रिमूव हो सकता है और डबल स्ट्रैंड से भी रिमूव हो सकता है। और रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस में सिर्फ एक स्पेसिफिक साइट होगी, वहीं से न्यूक्लियोटाइड रिमूव हो सकेगा, उसके अलावा वो किसी और साइट से रिमूव नहीं हो सकता। डीएनएज में किसी भी साइट से रिमूव हो सकते हैं, लेकिन रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस में सिर्फ एक स्पेसिफिक साइट से ही न्यूक्लियोटाइड रिमूव होगा।
अब हम इन टाइप्स की डिटेल देख लेते हैं। एस वन एंडोन्यूक्लियस में न्यूक्लियोटाइड सिर्फ एक ही स्ट्रैंड से रिमूव होते हैं, जैसे कि इस फर्स्ट डायग्राम में ये डीएनए का स्ट्रैंड है और न्यूक्लियोटाइड सिर्फ एक ही स्ट्रैंड से रिमूव होते जा रहे हैं। और सेकंड डायग्राम में ये निक यहाँ पे पहले से ही थी और न्यूक्लियोटाइड सिर्फ नीचे वाले स्ट्रैंड से रिमूव हो रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे भी सिर्फ सिंगल स्ट्रैंड से ही न्यूक्लियोटाइड रिमूव हो रहे हैं। डीएनएज में दोनों स्ट्रैंड से न्यूक्लियोटाइड रिमूव हो सकती है, सिंगल स्ट्रैंड से भी और डबल स्ट्रैंड से भी। इसके अलावा डीएनएज नॉन स्पेसिफिक होते हैं, मतलब कि यहाँ पे फॉस्फोडिएस्टर बॉन्ड की क्लीवेज किसी भी साइड से हो सकती है, इनकी कोई स्पेसिफिक साइट नहीं होती। इसी वजह से बाद में फिर हमें मोनोन्यूक्लियोटाइड और ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स मिलते हैं। और रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एक ऐसे एंजाइम्स है जिसमें डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को सिर्फ एक स्पेसिफिक साइट से ही क्लीव किया जाता है, जैसे कि इस डायग्राम में ये एक स्पेसिफिक साइट है और सिर्फ यहीं पे डबल स्ट्रैंडेड डीएनए की क्लीवेज की गई है, इसके अलावा और किसी साइड पे भी इसकी क्लीवेज नहीं होगी। यहाँ तक हमने सिर्फ न्यूक्लियस और उसकी फर्दर टाइप्स को डिस्कस किया था। अब हम DNA manipulative enzymes की सेकंड टाइप को देखते हैं। Ligases. लाइगेज डीएनए मॉलिक्यूल्स को आपस में ज्वाइन करता है। इसमें हमारे पास दो कंडीशंस हो सकती है, जैसे कि अगर डीएनए मॉलिक्यूल्स में कोई डिसकंटिन्यूटी आ जाए तो लाइगेज वहाँ पे न्यूक्लियोटाइड को आपस में ज्वाइन कर देगा, या फिर लाइगेज दो मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ता है। जैसे कि इस डायग्राम में न्यूक्लियोटाइड सेंटर से रिमूव है तो लाइगेज इन दोनों को ज्वाइन कर देगा, जिससे हमारा डीएनए रिपेयर हो जाएगा। थर्ड टाइप हमारे पास है Polymerases. पॉलीमरेज डीएनए की न्यू स्ट्रैंड्स बनाता है। इसमें हमारे पास डीएनए या फिर आरएनए टेम्पलेट होंगे जिससे डीएनए के न्यू स्ट्रैंड्स बनेंगे। पॉलीमरेज को अपना फंक्शन परफॉर्म करवाने के लिए प्राइमर की ज़रूरत होती है। जैसे कि इस डायग्राम में यहाँ पे आके प्राइमर अटैच होंगे और फिर यहाँ से न्यू स्ट्रैंड्स बननी स्टार्ट होंगे। अब हम पॉलीमरेज की टाइप्स को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम डीएनए पॉलीमरेज वन देखते हैं। अब इस डायग्राम में यहाँ पे ऑलरेडी एक निक प्रेजेंट है, यहाँ पे हमने न्यूक्लियोटाइड ऐड करने हैं। ये न्यूक्लियोटाइड हम डीएनए पॉलीमरेज वन की हेल्प से ऐड करेंगे। अब डीएनए पॉलीमरेज वन इन स्ट्रैंड के कॉम्प्लीमेंट्री न्यूक्लियोटाइड ऐड कर देगा, जैसे कि यहाँ पे सी ए टी टी। इसको ऐड करने के बाद जो एग्जिस्टिंग न्यूक्लियोटाइड होंगे जो कि ये है, ये इनको डिग्रेड कर देगा और इनकी जगह न्यू न्यूक्लियोटाइड बना देगा। अब इसकी हमने दो एक्टिविटीज़ देखी, एक डीएनए पॉलीमराइजेशन जिसमें इन्होंने न्यूक्लियोटाइड को ऐड किया और दूसरी डीएनए डिग्रेडेशन जिसमें इन्होंने एग्जिस्टिंग न्यूक्लियोटाइड को डिग्रेड करके उसकी जगह न्यू न्यूक्लियोटाइड बनाए। नेक्स्ट हमारे पास है klenowfragments. डीएनए पॉलीमराइजेशन की जो न्यूक्लियस और पॉलीमरेज एक्टिविटी हमने पढ़ी वो एंजाइम मॉलिक्यूल्स के डिफरेंट पार्ट्स को कंट्रोल करती है। अब न्यूक्लियस एक्टिविटीज़ पॉलीपेप्टाइड के फर्स्ट 323 अमाइनो एसिड पे होती है और अगर हम वहाँ से ये सेगमेंट्स को रिमूव कर दें तो वहाँ से न्यूक्लियस एक्टिविटीज़ ख़त्म हो जाएगी और सिर्फ पॉलीमरेज एक्टिविटी रह जाएगी। अब एंजाइम अगर पॉलीमरेज एक्टिविटी करेगा तो फिर वहाँ पे klenowfragments होंगे, क्योंकि klenowfragments में न्यूक्लियस एक्टिविटी नहीं होती।
अब इस डायग्राम में ये निक प्रेजेंट है, klenowfragments इसमें न्यूक्लियोटाइड को ऐड करके ये निक फिल कर देगा। अब जैसे हमने डीएनए पॉलीमरेज में देखा था कि उन्होंने न्यूक्लियोटाइड को ऐड करने के बाद एग्जिस्टिंग न्यूक्लियोटाइड को डिग्रेड कर दिया था और वहाँ पे न्यू न्यूक्लियोटाइड बनाया था। klenowfragments में ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे सिर्फ न्यूक्लियोटाइड ऐड होंगे और एग्जिस्टिंग न्यूक्लियोटाइड वैसे ही रहेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है टैग पॉलीमरेज। टैग पॉलीमरेज को हम पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में यूज़ करते हैं। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन की वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप वो वीडियो ज़रूर देख लेना, उससे आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। कुछ मेन पॉइंट्स मैं यहाँ पे भी बता देती हूँ। टैग पॉलीमरेज थर्मोस्टेबल होते हैं, मतलब कि ये हीट रेजिस्टेंट है। इसमें अगर हम टेम्परेचर को 94 सेंटीग्रेड पे इंक्रीज़ कर देंगे तो ये एंजाइम्स डीनेचर नहीं होते। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में भी हम टेम्परेचर को कभी इंक्रीज़ कर देते हैं और कभी डिक्रीज़ कर देते हैं, तो टैग पॉलीमरेज के वहाँ पे अवेलेबल होने से उनमें प्रेजेंट कंपोनेंट्स कभी भी डीनेचर नहीं होते। नेक्स्ट हमारे पास है reverse transcriptase. Reverse transcriptase genetic engineering में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये वायरसेस की रेप्लिकेशन करता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज में हमारे पास आरएनए टेम्पलेट होते हैं और इसी के न्यू स्ट्रैंड्स बनते हैं। लास्ट टाइप हमारे पास है DNA modifying enzyme. DNA modifying enzyme chemical group को या तो ऐड करता है और या फिर इनको रिमूव करता है। DNA modifying enzyme के फर्दर हमारे पास थ्री टाइप्स है, अल्कलाइन फॉस्फेट, पॉलीन्यूक्लियोटाइड काइनेज और terminal deoxynucleotide transferase. Alkaline phosphate DNA molecule में से फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव करता है। अब इस डायग्राम में ये डीएनए स्ट्रैंड्स हैं, इनके फाइव टर्मिनल्स पे हमारे पास फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है। हमने यहाँ से फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव कर देना है और उनकी जगह हाइड्रोजन बॉन्ड लगा देंगे। पॉलीन्यूक्लियोटाइड काइनेज में हम डीएनए मॉलिक्यूल में फॉस्फेट ग्रुप को ऐड करेंगे। अब इस डायग्राम में यहाँ पे फाइव टर्मिनल्स में हमारे पास हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट है, यहाँ से हमने हाइड्रोजन बॉन्ड को रिमूव कर देना है और इनकी जगह फॉस्फेट ग्रुप को ऐड कर देना है। टर्मिनल डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्रांसफरेज में हम न्यूक्लियोटाइड को थ्री टर्मिनल्स में ऐड करेंगे। जैसे कि इस डायग्राम में ये डीएनए के सिंगल स्ट्रैंड है, इसमें हमने थ्री टर्मिनल्स पे ही न्यूक्लियोटाइड को ऐड किया है और ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए में भी हमने थ्री टर्मिनल्स पे न्यूक्लियोटाइड को ऐड किया है। तो ये था आज का लेक्चर। अब हम एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेते हैं। आज की वीडियो में हमने DNA manipulative enzymes के फंक्शन के बेस पे इनकी फोर टाइप्स पढ़ी। इनके टाइप्स में हमारे पास nuclease, ligase, DNA polymerase one और DNA modifying enzymes थे। न्यूक्लियस में हमने देखा कि ये एक ऐसे एंजाइम्स हैं जो न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स को कट या फिर डिग्रेड करते हैं। इसकी फर्दर हमने दो टाइप्स देखी, एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस। एक्सोन्यूक्लियस में हमने देखा कि इसमें डीएनए मॉलिक्यूल के साइड से न्यूक्लियोटाइड रिमूव होते हैं। इसकी फिर हमने फर्दर दो टाइप्स देखी, बाल थर्टी वन और एक्सोन्यूक्लियस थ्री। बाल थर्टी वन में डीएनए मॉलिक्यूल के दोनों स्ट्रैंड से न्यूक्लियोटाइड रिमूव होते हैं और एक्सोन्यूक्लियस में सिर्फ सिंगल स्ट्रैंड से न्यूक्लियोटाइड रिमूव होते हैं। एंडोन्यूक्लियस में हमने देखा कि इसमें डीएनए मॉलिक्यूल के सेंटर से न्यूक्लियोटाइड रिमूव होगा। इसकी फर्दर हमने थ्री टाइप्स देखी, एस वन न्यूक्लियस, डीएनएज और रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। एस वन में हमने देखा कि इसमें सिंगल स्ट्रैंड के सेंटर से न्यूक्लियोटाइड रिमूव होगा।
डीएनएज में दोनों स्ट्रैंड से हो सकते हैं, सिंगल स्ट्रैंड से भी और डबल स्ट्रैंड से भी, और ये नॉन स्पेसिफिक होती है, मतलब इनकी कोई एक स्पेसिफिक साइट नहीं होती। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस में हमने देखा कि इनकी एक स्पेसिफिक साइट होती है और सिर्फ उसी साइट से ही न्यूक्लियोटाइड रिमूव होंगे। सेकेंड टाइप हमने Ligases देखी। Ligases में हमने देखा कि ये डीएनए मॉलिक्यूल्स को आपस में जॉइन करता है। इसमें हमने दो कंडीशंस देखी, एक तो ये कि अगर डीएनए में कोई डिसकंटिन्यूटी होगी तो वो उसको रिपेयर कर देगा, और दूसरा ये कि दो मॉलिक्यूल्स को आपस में जॉइन कर देगा। पॉलीमरेज डीएनए के न्यू स्ट्रैंड्स बनाता है। इसमें हमने देखा कि पॉलीमरेज को फंक्शन करने के लिए प्राइमर की ज़रूरत होती है। फिर हमने इसकी फर्दर टाइप्स को डिस्कस किया। डीएनए पॉलीमरेज वन में हमने इसकी दो एक्टिविटीज़ देखी, डीएनए पॉलीमराइजेशन और डीएनए डिग्रेडेशन। डीएनए पॉलीमराइजेशन में हमने देखा कि ये न्यूक्लियोटाइड को ऐड करता है और डीएनए डिग्रेडेशन में इन्होंने एग्जिस्टिंग न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करके उनकी जगह न्यू न्यूक्लियोटाइड्स बनाए थे। klenowfragments में हमने देखा कि ये सिर्फ पॉलीमरेज एक्टिविटी परफॉर्म करता है, इसमें सिर्फ न्यूक्लियोटाइड ऐड होंगे और जो एग्जिस्टिंग न्यूक्लियोटाइड होंगे वो वैसे ही रहेंगे। taqpolymerase के बारे में हमने देखा कि ये पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में यूज़ होते हैं और ये थर्मोस्टेबल होते हैं, मतलब कि अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर दें तो ये डीनेचर नहीं होते। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज वायरसेस की रेप्लिकेशन करते हैं। इसमें हम आरएनए टेम्पलेट को यूज़ करते हैं और उनकी फर्दर न्यू स्ट्रैंड्स बनती हैं। लास्ट टाइप हमने DNA modifying enzymes देखी। इसमें हमने देखा कि ये केमिकल ग्रुप को या तो ऐड करेगा और या फिर रिमूव करेगा। इसकी फिर हमने फर्दर टाइप्स देखी। अल्कलाइन फॉस्फेट में हमने देखा कि ये फाइव टर्मिनस पे फॉस्फेट को रिमूव करेगा। पॉलीन्यूक्लियोटाइड काइनेज में फॉस्फेट ग्रुप फाइव टर्मिनस पे ऐड होंगे और टर्मिनल डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड ट्रांसफरेज में हम न्यूक्लियोटाइड को थ्री टर्मिनस पे ऐड करेंगे। तो ये था आज का लेक्चर। अगर आपको मेरे लेक्चर की समझ लगी हो तो मेरी वीडियो को अपने क्लास फेलोज़ के साथ भी शेयर कीजिएगा। इसके अलावा आप जो टॉपिक समझना चाहते हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।